चलिए आगे बढ़ते हैं। जयपुर में स्मार्ट इंडिया हैकाथॉन का Arya institute of engineering and technology AIET में उद्घाटन सत्र शुरू हुआ। भारत सरकार द्वारा इस हैकाथॉन का पूरे भारत में आयोजन किया जा रहा है। आपको बता दें कि भारत सरकार का हैकाथॉन विद्यार्थियों को एक मंच दिलाता है और अपने अंदर छिपी प्रतिभा को विश्वव्यापी करने के लिए प्रेरित करता है। Arya institute of engineering and technology hardware edition का नोडल सेंटर बनाया गया है। इस राष्ट्रीय स्तर की प्रतियोगिता में जीतने वाली टीम को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मंच दिलाया गया है। भारत सरकार की ये पहल युवाओं को उनके जीवन में आने वाली समस्याओं को हल करने और देश के लिए तकनीकी क्षेत्र में मददगार साबित होगी। इंस्टीट्यूट के उपनिदेशक पूजा अग्रवाल ने बताया कि ये प्रतियोगिता 25 से 29 अगस्त तक कई राज्यों से आई 27 टीमों के बीच आयोजित होगी। कार्यक्रम के पहले दिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सभी प्रतियोगियों से वर्चुअली संवाद किया और सभी प्रतियोगियों के प्रोजेक्ट पर की गई मेहनत और काम को सराहा। तो स्मार्ट सिटी हैकाथॉन जिसमें आर्य इंस्टीट्यूट में उद्घाटन सत्र शुरू हुआ, PM नरेंद्र मोदी ने वर्चुअली संबोधित किया इस सत्र को। प्रतियोगियों के काम की सराहना की गई। 25 से 29 अगस्त तक इसका आयोजन होगा। कई राज्यों से आई 27 टीमों के बीच ये आयोजन हो रहा है। तो फिलहाल आर्य इंस्टीट्यूट में उद्घाटन सत्र शुरू हुआ है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसे वर्चुअली संबोधित भी किया है। जो प्रतियोगी हैं उनके काम की सराहना की गई। 25 से 29 अगस्त तक ये कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा। कई राज्यों से आई 27 टीमों के बीच ये आयोजन किया जा रहा है। तो सभी छात्र इसमें मौजूद हैं, तस्वीरें भी आपको दिखा रही हैं। और इस सत्र को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की ओर से वर्चुअली संबोधित किया गया, जिसमें उनकी तरफ से प्रतियोगियों की, उनके काम की सराहना की गई।